हेलो, कैसे हो आप सब? आई होप सारे बहुत अच्छे हैं एंड बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। तो जैसे कि आप सबको पता है कि हमारा बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है जैव प्रक्रम, और अगर कहा जाए बायो का मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, लेक्चर नंबर थ्री पर हम लोग आ चुके हैं। तो फिर शुरू करते हैं जल्दी से। एक चीज बता देती हूँ बच्चा लोग कि ये जो चैप्टर है मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है। बोर्ड एग्जाम में यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्लियर है? वापस बोल रही हूँ, बोर्ड एग्जाम में यहाँ से आपका ऑब्जेक्टिव भी आएगा, यानी कि वस्तुनिष्ठ। यहाँ से आपका कौन सा वाला, यहाँ से आपका भाई आपके जो एक से दो नंबर वाले, तीन चार यानी शॉर्ट लॉन्ग सब कुछ यहाँ से निकलते हैं। इस चैप्टर का आपको एक एक टॉपिक बहुत अच्छे से समझ आना चाहिए, ठीक है। तो इसको क्लास को स्टार्ट करते हैं हम लोग। और आपको पता है कि अभी तक हम क्या-क्या पढ़ चुके हैं कि भाई पोषण क्या होता है और पौधों में पोषण को जाना है। साथ ही साथ हम लोगों ने अमीबा में पाचन को हम लोग पढ़ चुके हैं। अब बारी आई है किसकी, इस चैप्टर को आगे बढ़ाने की। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे मानव पाचन तंत्र और होगी बच्चा क्विज। क्लियर है? तो चलिए फिर शुरू करते हैं, देर किस बात की है ना। हाँ जी गाइस, सबसे पहली चीज यहाँ पे आपके सामने एक वर्ड लिखा हुआ है पाचन। कितने बच्चों को पता है ये क्या होता है? एक चीज याद रखिएगा, आपको हमेशा जवाब देना आना चाहिए। आप चाहे गलत जवाब दो या फिर आप चाहे भाई यानी सही दे रहे हो, आप जवाब तो दो एटलीस्ट। अगर गलत दोगे तो आपको पता लगता है कि आप कहाँ गलत हो, सही हो तो आपको पता लगता है आप सही हो, है ना। तो मैंने आपसे पूछा भाई पाचन क्या होता है, क्या बोलोगे आप, क्या होता है पाचन? बहुत ध्यान से। अच्छा एक बताइए, हम लोग खाना खाते हैं, बिल्कुल खाते हैं। खाना क्यों खाते हैं? ताकि हमें ऊर्जा, हमें क्या चाहिए होती है, एनर्जी चाहिए होती है, ठीक। जिस दिन खाना नहीं खाते आपने भी देखा होगा हमारे अंदर एनर्जी नहीं होती, अरे हम नहीं कर पा रहे ठीक से काम, ये सब चीजें अक्सर आप लोगों ने देखी होंगी। तो हम खाना क्यों खाते हैं? क्योंकि हमें एनर्जी चाहिए होती है। अब क्या खाना डायरेक्ट कर ले खा लेते हैं भाई कि खाना है रोटी ऐसी और रख ली मुंह में, हो गया, ऐसे होता है? नहीं, आप क्या करते हो, सबसे पहले खाने को यानी कि रोटी के टुकड़े को तोड़ोगे, फिर उसको खाओगे यानी कि चबाओगे, फिर वो आपके शरीर में जाएगा, फिर वो धीरे धीरे डाइजेस्ट होता है। यही चीज होती है, यही होती है। तो यहाँ पर भी क्या होता है, पाचन क्या होता है कि भाई जितने भी बड़े, ठीक है, वाह जो जटिल आपके पोषक पदार्थ यानी कि जितने भी बड़े आपके व जटिल, ठीक है, जितने भी आपके जो अणु हैं उनको आप किसमें बदल देते हो, छोटे व सरल में, ठीक है, छोटे व सरल अणुओं में आप क्या कर देते हो, उनको परिवर्तित कर देते हो। पाचन तो यहाँ पे ये कि भाई हमने खाना खाया, उसको हमने क्या करा है भाई, वहां पे डाइजेस्ट कर रहे हैं, पाचन कर रहे हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि क्या यहाँ पे कोई मदद भी कर रहा है? बिल्कुल, ये जो क्रिया होती है, यानी कि देखो यहाँ पे जितने भी बड़े व जटिल जो है वो जब उस छोटे व सरल में टूटेंगे तो यहाँ पे मदद करते हैं एंजाइम, यानी कि ये क्या कर रहे हैं एक तरीके से बच्चा, ये मदद कर रहे हैं इन अणुओं को तोड़ने में। क्लियर? अब यहीं पर आ जाता है आपका क्या, पाचन तंत्र क्या होता है। तो बच्चा मानव पाचन तंत्र, पाचन तंत्र क्या है? देखिए हमारा शरीर किससे बना होता है, बहुत ध्यान से देखिए, यहाँ पर कोशिका से बना होता है। ठीक, हमारा शरीर कोशिका से बना है। कोशिका का समूह यानी कि भाई कोशिका किनको बनाती है, ऊतक को बनाती है। क्लियर? ऊतक क्या करते हैं भाई, हमारे शरीर में अंगों को बना देते हैं, यानी अंग को बना देते हैं। और बहुत सारे हमारे शरीर के अंग मिलके क्या कहलाए जाते हैं, अंग तंत्र। ये बच्चा उसी तरीके से होता है जैसे हमारे पास एक मशीन है। जब हमारे पास एक मशीन होती है तो उस मशीन में क्या देखते हो, छोटे छोटे पुर्जे होते हैं, तब एक वो बड़ी मशीन रेडी होती है। एक भी पार्ट नहीं है तो मशीन काम नहीं करेगी। तो हमारी बॉडी भी किसी मशीन से कम थोड़ी ना है। क्लियर? तो हमारी बॉडी में होता क्या है कि देखो सबसे पहले हमारे शरीर किसका बना है, कोशिका से। कोशिकाओं का समूह ऊतक होता है, ऊतक अंगों को बनाते हैं और अंग अंग तंत्रों को। तो कोई एक अंग काम नहीं कर रहा है यहाँ पे, बहुत सारे यानी कि एक से ज्यादा अंग क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। आपने जब रोटी का टुकड़ा तोड़ा, मुंह में रखा, उसको चबाया पहले, ठीक है, किसने काम किया, दांतों ने। मुंह में ही क्या है, आपकी जीभ है, लार है, चिपचिपापन जो होता है, खाया, कौन लेके गया भाई, जिस नली से गया, ग्रास नली ने बोल क्या कहा भाई, वहां पे मदद किया, भोजन को पहुंचाया। अब वहीं पर आगे कहाँ गया, आमाशय में, आमाशय के बाद छोटी आंत। तो क्या यहाँ पे किसी एक अंग ने काम किया है? नहीं, बहुत सारे अंगों ने काम किया है और बहुत सारे अंग मिलके क्या कर देते हैं, एक तंत्र। जिस तरीके से छोटे छोटे जो पुर्जे थे उन्होंने एक मशीन को बना दिया, उसी तरीके से अंगों ने मिलकर एक तंत्र को बना दिया। और जिस भी क्रिया में वो भाग लेते हैं भाई यहाँ पर, ठीक है, वो क्रिया उसके आगे। अब पाचन हो रहा है तो पाचन की क्रिया में जितने भी अंग यहाँ पर भाग लेंगे, ठीक है, वो क्या हो जाएंगे भाई, यहाँ पे एक तंत्र को बनाएंगे, यानी मानव पाचन तंत्र, मनुष्य का पढ़ रहे हैं हम। क्लियर? और एक चीज और बोलूंगी, स्टार्टिंग से ही जितने डायग्राम्स बताती जाऊं कि ये इंपॉर्टेंट हैं वो हर बच्चे को आने चाहिए। क्लियर? बिल्कुल, क्योंकि लास्ट टाइम पे जब एग्जाम्स होते हैं तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है, आपको स्टार्टिंग से ही डायग्राम को बनाना आना चाहिए। ये मैं बात बोलती हूँ क्यों, क्योंकि बच्चों को लगता है कि अरे बना लेंगे बाद में, या फिर एकदम जब लास्ट टाइम आ जाता है उस टाइम प्रैक्टिस करते हैं और वो नेम्स जितनी भी लेबलिंग होती है वो हमें याद नहीं होती है। तो स्टार्टिंग से ही प्रैक्टिस करनी है। एंड ये जो डायग्राम है मोस्ट इंपॉर्टेंट है और जितने आप यहाँ पे नाम देख रहे हो वो सब नाम मैं आपको पढ़ाऊंगी, ठीक है, एक एक पार्ट का भाई क्या काम है वो सब बताऊंगी। और देखो बिल्कुल हम आराम से कोई भाग नहीं रहे हैं। तो चलिए पाचन जान चुके हैं, मानव पाचन तंत्र। अब इसकी डेफिनेशन भी देख लेते हैं कि लिखनी कैसे है।
तो भोजन के जटिल पोषक पदार्थों व बड़े अणुओं को विभिन्न रासायनिक क्रियाओं और एंजाइम की सहायता से सरल, छोटे और घुलनशील अणुओं में बदलना क्या कहलाया जाता है बच्चा? पाचन कहलाया जाता है। तो अगर कोई आपसे पूछे कि पाचन किसे कहते हैं तो आप बता पाओगे पाचन किसे कहते हैं। वहीं पर बात आती है क्या तंत्र, यानी कि जो तंत्र ये काम करता है वो हमारा पाचन तंत्र कहलाया जाता है। सिंपल, क्या इतनी चीज यहाँ तक क्लियर है? बहुत अच्छे से। चलो अब बारी है इसको आगे बढ़ाने की। क्या देख रहे हैं आप? आहार नली तथा तो भोजन का पाचन। आप सोचोगे मैम आहार नली क्या होती है? ठीक है, तो आहार नली क्या होती है भाई? हमारे शरीर में, यानी कि भाई ये मुख से शुरू होती है और कहाँ पे? शरीर के पश्च भाग तक होती है। कहाँ से? मुख से शुरू होकर शरीर के पश्च भाग तक होती है। क्लियर? अब यहाँ पे आहार नली क्या है भाई? यानी कि इसके बहुत सारे भाग होते हैं, यानी कि भाई आहार नली मैंने क्या बोला, मुख से शुरू है, शरीर के पश्च भाग तक है। ठीक, यानी कि भोजन के पचने में क्या होते हैं भाई, अंग क्या कर रहे हैं, मदद करें। तो कौन कौन से अंग हैं वो, तो चलो आ जाओ। सबसे पहले यहाँ पे हम अंगों को जानेंगे कौन कौन से हैं और उसके बाद जानेंगे कि किसका क्या काम है। नंबर वन मैं बता देती हूँ, आहार नली के छह भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? छह भाग होते हैं आहार नली के। क्लियर? नंबर वन की अगर मैं बात कर रही हूं, क्या हो जाता है? सबसे पहले मुख। क्लियर? सेकंड नंबर पे क्या आ जाता है मुख के बाद? सेकंड नंबर पर यहां पर आपका आ जाता है बच्चा ग्रास नली। ठीक है, इसको ना ग्रसिका भी कह देते हैं। चलिए नंबर तीसरा कौन सा आता है? नंबर तीसरा आ जाता है आपका आमाशय, यानी कि स्टमक। ठीक, नंबर फोर्थ पे आ जाता है कौन सा? नंबर फोर्थ पर आपका आता है छोटी आंत, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन, और इसको क्षुद्रांत्र भी कह देते हैं। क्लियर? आ, कुछ बच्चे ना यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, मैम क्षुद्रांत्र क्या होता है? तो छोटी आंत जो है उसी को हम क्षुद्रांत्र भी कह देते हैं। ओके, नंबर फिफ्थ पे आप लिखेंगे यहाँ पर बड़ी आंत। क्लियर है? क्या लिखेंगे? बड़ी आंत, और बड़ी आंत को हम बृहद्रांत्र भी कह देते हैं। ओके, चलिए तो यहाँ पर हमने क्या बोला, बृहद्रांत्र भी हम इसको कह देते हैं। एंड लास्ट नंबर सिक्स पर आ जाता है गुदा द्वार।
क्लियर? क्या आ जाता है? गुदा द्वार आ जाता है, या आप यहाँ पे मलाशय भी लिख सकते हो। क्लियर इतना पॉइंट? चलिए, और याद रखिएगा ये छह के, किसके हैं? आहार नली के छह भाग होते हैं, लाइन से आपको बता दिए हैं। और एक चीज जो आपको याद रखनी है वो ये याद रखनी है कि आप इनको इसी सीरीज में लिखोगे। अगर आपने एक भी ऊपर किया या एक भी नीचे किया तो होता क्या है कि ये पूरा गलत हो जाएगा। आप सोचो सबसे, सबसे पहले आप क्या करते हो, खाने को खाओगे, चबाओगे, टेस्ट का पता लगाओगे ना, फिर वो आपकी ग्रास नली से आमाशय में जाएगा। ठीक, तो इसी सीरीज में यानी कि जिस क्या होता है भाई, जैसे हमने खाया फिर ग्रास नली से होता है आमाशय में गए, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, तो ये आपको इसी सीरीज में लिखना है। अगर आप क्या कर रहे हो, पेट को सबसे पहले लिख-, लिखोगे तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्या सबसे पहले खाना आपने पेट में लिया? नहीं ना, तो इनको इसी सीरीज में लिखना जरूरी है। तो शुरू कर देते हैं यहाँ से नंबर वन वाले पार्ट से, और नंबर वन वाला पार्ट आ जाता है आपका मुख का, यानी कि माउथ का। अच्छा, मुंह में क्या क्या होता है भाई? देखो मुंह में आपके यहाँ पे दांत भी हैं, है ना, यहाँ पे जीभ भी है, और क्या हो जाता है मुंह में थोड़ा चिपचिपापन होता है जिसको हम लार कहते हैं, और बिल्कुल आम भाषा में उसको कहा जाता है थूक। क्लियर? अब मुख के भी तो अपने भाग होते हैं, तो मुख में यहाँ पे भाई कौन कौन से पार्ट आ गए फटाफट से बताइए। मुख में कौन कौन है? यहाँ पर आपका दांत है, जल्दी से, और फिर उसके बाद कौन आ जाती है? जीभ होती है, और यहाँ पर होती है आपकी लार। ठीक, चलो इन तीनों के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम दांत के, भाई दांतों का काम क्या है? मैंने पूछा दांतों का काम क्या, आपने बोला मैम चबाने का। सबसे पहले हमने रोटी के टुकड़े को तोड़ा, क्या करा हमने उसको चबाया, यानी छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा। अब कितने दांत होते हैं टोटल, कितने प्रकार के होते हैं ये जानना है, तो याद रखिएगा मनुष्य के एक जबड़े में सोलह व दोनों जबड़ों में बत्तीस दांत होते हैं। तो याद रखिएगा अगर क्वेश्चन आता है कि एक वयस्क में कुल कितने दांत होते हैं, वयस्क कौन है भाई? एक बड़ा मैच्योर इंसान। तो एक वयस्क में टोटल कितने दांत होते हैं? बत्तीस दांत होते हैं। सोलह हमारे निचले वाले जबड़े में होते हैं, सोलह हमारे उप, किसमें भाई? ऊपरी वाले जबड़े में होते हैं, यानी टोटल बत्तीस हो जाते हैं। दुधिया या अस्थायी दांत जो होते हैं वो बीस होते हैं, और दांत जो होते हैं बच्चा वो कितने प्रकार से? आपके चार प्रकार से दांत होते हैं। कौन कौन से देख लीजिए। हाँ जी, कृंतक, नेक्स्ट रदनक, अग्रचर्वणक और चर्वणक। तो भाई यहाँ पे कृंतक वाले दांतों ने काम क्या किया है? देखो बिल्कुल काटने वाले दांत हैं, रदनक फाड़ने वाले, अग्रचर्वणक और चर्वणक जो होते हैं ये चबाने वाले दांत होते हैं। ठीक है, चलिए अब यहीं पे ना बेटा एक पॉइंट होता है, ध्यान से देखो। सबसे पहले वो होता है किसका? दंत सूत्र का।
क्लियर किसका हो जाता है? दंत सूत्र का हो जाता है। तो दंत सूत्र क्या होता है? यानी कि डेंटल फॉर्मूला, ये पता होना चाहिए। आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे लिखा हुआ है आई सी पी एम एम कुछ यहाँ पे कंफ्यूज होंगे, ये है क्या? तो मैं आपको बता देती हूँ, ध्यान से देखिए। मैंने बोला दांत जो है वो चार प्रकार के होते हैं। नंबर वन कृंतक, सेकंड है आपके, थर्ड आपका अग्रचवर्णक और फोर्थ होता है आपका चवर्णक। ये हिंदी में नाम है, इंग्लिश में इनको क्या बोलते हैं देखिए। नंबर वन इंसीजर, यानी कि ये होते हैं हमारे कृंतक, ठीक है। कैनिन जो होते हैं ये होते हैं हमारे रदनक। प्रीमोलर जो होते हैं ये कौन से हो जाते हैं हमारे अग्रचवर्णक, एंड मोलर जो होते हैं ये होते हैं चवर्णक। तो यहाँ पे ये कोई नई चीज नहीं है आईसीपीएम, ये इन्हीं के स्टार्टिंग के वर्ड्स को लिया गया। इंसीजर का आई ले दिया, कैनिन का सी ले दिया, प्रीमोलर का आपका भाई यहाँ पे क्या ले दिया, पी और एम ले दिया, और मोलर का एम ले दिया, ठीक। अब ये है क्या, देखो या तो आप इनको इस तरीके से लिख सकते हो, या आप दंत सूत्र को कैसे लिख सकते हो कि भाई इसको इस तरीके से, ऊपरी जबड़े में, क्लियर, ऊपरी जबड़े में आधे भाग में उपस्थित, किसमें, ऊपरी जबड़े में आधे भाग में उपस्थित किसकी, दांतों की संख्या, क्लियर, बटे यानी कि अपॉन किसमें, देखो हमारा क्या है भाई, हाँ जी हमारा पूरा का पूरा ऊपर वाला जबड़ा है और नीचे वाला जबड़ा है, तो नीचे वाला या ऊपर वाला उनके आधे हिस्से में उपस्थित दांतों की संख्या, तो आधे हिस्से में जो चार दांत प्रकार के दांत हैं उनकी संख्या, ठीक है, ये सब लिखा हुआ है, बटे निचले जबड़े में उपस्थित, हाँ जी बटे निचले जबड़े में आधे भाग में, क्लियर, किसकी, आधे भाग में उपस्थित किसकी, दांतों की संख्या क्या हो जाता है, गुणा दो, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, दंत सूत्र होता है, और टोटल थर्टी टू लिख सकते हो आप यहाँ पे, क्लियर है। तो जल्दी से एक बार देखेंगे मनुष्य में टोटल कितने दांत होते हैं, कितने, बिल्कुल एक वयस्क में बत्तीस दांत होते हैं, क्लियर। और दंत सूत्र क्या होता है, ऊपरी जबड़े में उपस्थित आधे भाग में दांतों की संख्या बटे निचले जबड़े में आधे भाग में उपस्थित दांतों की संख्या, और दांत भी चार प्रकार के होते हैं। तो दांतों का तो काम समझ आ गया है, है ना। नेक्स्ट आ जाता है बच्चा जीभ का। देखो जीभ से किसका पता लगता है, जीभ से बिल्कुल आपको पता लगता है स्वाद का, यानी कि भाई आपने जो खाना खाया है वो कैसा है, क्या वो खट्टा है, मीठा, कड़वा, क्या है वो, उसका टेस्ट क्या है। क्यों? क्योंकि जीभ पे क्या होते हैं, स्वाद के अंकुर होते हैं। क्लियर? क्या होते हैं बेटा? जीभ पर होते हैं स्वाद के अंकुर, ठीक है, जिससे हमें टेस्ट का पता लगता है और अलग-अलग होते हैं। देखो जीभ के इस वाले हिस्से पे हमें किनका पता लगता है कि हमने जो भी खाया है वो मीठा खाया है, है ना। देखो जहां पे सॉल्टी लिखा है, यहाँ पर हमें क्या पता लगता है कि हमने जो भी खाया है वो कैसा है, वो नमकीन है। नेक्स्ट देखो जहां पे ग्रीन कलर का रखा है, जीभ के इस वाले हिस्से से हमें पता लगता है कि भाई हमने जो भी खाया है वो खट्टा है और बिटर यानी कि कड़वा। और जीभ के आखिरी वाले हिस्से से हमें पता लगता है कि हमने जो भी खाया है वो कड़वा है। तभी आप बोलते हो दवाई जब खा ले तो गले में कड़वापन लगता है कि अरे गला कड़वा हो गया। क्यों? क्योंकि कड़वेपन का पता ही वहीं से लगता है। ठीक है, चलो तो जीभ का काम भी क्लियर। अब बारी यहाँ पर आ जाती है किसकी, लार की। बिल्कुल बता चुकी हूँ, लार जिसको हम आम भाषा में बोलते हैं थूक, ठीक। तो हमारे उसमें क्या होता है बेटा, मुंह में होती है लार ग्रंथि। ग्रंथि क्या होती है, ध्यान से सुनिए। ग्रंथि क्या करती है, ये किसी ना किसी पदार्थ का श्रावण करते हैं, यानी किसी ना किसी पदार्थ को बाहर निकालती हैं। और ये भी तीन तरीके से होती हैं। कौन कौन सी? एक होती है अंतःस्रावी ग्रंथि। आपका जब नेक्स्ट चैप्टर आएगा नियंत्रण एवं समन्वय, उसमें आप इसको बहुत डिटेल में पढ़ोगे ग्रंथियों को, ठीक है। एक होती है कौन सी, अंतःस्रावी ग्रंथियां, एक होती है बहिःस्रावी ग्रंथियां, एक होती है मिश्रित। अंतःस्रावी ग्रंथि जो होती है वो जिस पदार्थ को भी बाहर निकालेंगे हम उसको हार्मोन कह देते हैं। बहिःस्रावी ग्रंथि जिस भी पदार्थ को बाहर निकालती है हम उसको एंजाइम कह देते हैं। और साथ ही साथ याद रखिएगा यहाँ पर आपकी जो भाई मिश्रित ग्रंथि होती है वो एंजाइम को भी निकालेगी, हार्मोन को भी निकालेगी, यानी कि वो अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह भी काम करेगी और बहिःस्रावी भी। तो लार ग्रंथि कैसी है, ये बहिःस्रावी ग्रंथि। और लार ग्रंथि से बच्चा किसका श्रावण होता है, लार का श्रावण होता है। किसका? लार ग्रंथि से लार का श्रावण होता है। और लार में होता क्या है, लार में उपस्थित होता है एंजाइम। क्लियर? मुख्य रूप से एक एंजाइम उपस्थित है। भाई एंजाइम क्या कर रहे हैं, भोजन को पचाने में मदद कर रहे हैं। क्लियर है? क्यों? एंजाइम क्या करते हैं, ये जो क्रिया हो रही होती है ना, कोई भी क्रिया होती है उसकी क्रियाशीलता को बढ़ा देते हैं। अब एंजाइम याद रखिएगा ये अपनी क्रिया में विशिष्ट होते हैं, किसी एक क्रिया में विशिष्ट, यानी कि भाई अगर एक क्रिया करें तो उसी क्रिया में भाग लेंगे। अब लार में मैंने बोला भाई एक एंजाइम उपस्थित होता है, कौन सा एंजाइम, वो है टॉयलिन एंजाइम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो लार में कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है? टॉयलिन। और लार में साथ साथ एमाइलेज भी होता है, याद रखेगा। यानी कि एमाइलेज जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। और हमारा पूछा जाए कि प्रश्न कि भाई पाचन कहाँ से शुरू होता है, तो आप बोलोगे हमारा पाचन मुख से ही शुरू हो जाता है। और किसका पाचन? कार्बोहाइड्रेट का पाचन, ठीक है। तो टायलिन तो होता ही होता है, साथ ही साथ एमाइलेज भी होता है। अब यहाँ पे मुख्य रूप से टायलिन तो मिल रहा है। अब याद आता है बेटा यहाँ पे क्या कि जो लार ग्रंथि होती है इनकी भी संख्या होती है। तो कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां होती हैं? तीन जोड़ी जो लार ग्रंथियां हैं, क्लियर, वो होती हैं। कौन कौन सी होती हैं जल्दी से देखिए, पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो मनुष्य के मुख गुहा में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां होती हैं जो मुख गुहा में किसका? लार का श्रावण करे, यानी कि जो ये लार है इसको निकाल रही हैं। अब यहाँ पे सबसे पहली है उपकर्ण ग्रंथि, जिसको हम पैरोटिड ग्लैंड कह देते हैं। कहाँ पे है पैरोटिड? ये देखो, ये रहा आपका कान और ये रही पैरोटिड ग्लैंड। तो एक जोड़ी दोनों कर्णों के नीचे एक एक की संख्या में, यानी कि दोनों कानों के नीचे होती है। नेक्स्ट है अधोजिह्वा, यानी कि सबलिंगुअल ग्लैंड्स। तो एक जोड़ी जीभ के नीचे दोनों तरफ, यानी कि सबलिंगुअल कहां पर है भाई? ये देखो इधर की तरफ, ये रही, ठीक। एंड लास्ट कौन सी है भाई? सब मैंडिबुलर, यानी कि मैक्सिला अस्थि के नीचे दोनों तरफ एक एक की संख्या में, ये रही। क्लियर? तो बता दिया है, वापस बता देती हूँ। एग्जाम में अगर आप पढ़ना चाहोगे भाई क्वेश्चन कहाँ से आता है, तो मैं बता देती हूँ कि लार ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है, लार में कौन सा एंजाइम होता है, लार ग्रंथि से किसका श्रावण होता है। इनके बारे में लिखने को अक्सर नहीं पूछा जाता है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि तीन जोड़ी जो लार ग्रंथियां हैं उनके नाम क्या हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर क्या, यानी कि बस हमने अभी सिर्फ मुंह को ही पढ़ा है। देखो क्यों, क्योंकि सबसे पहले भाई आहार नली के छह भाग थे, क्लियर है। छह भाग जो हैं, तो यहाँ पे जो ये छह भाग हैं इसमें हमने सबसे पहले मुख को लिया। अब मुख के भी तीन भाग थे, दांत जिन्होंने चबाने का काम किया, जीभ जिससे टेस्ट का पता लगा और भोजन को निगलने में मदद किया, लार जिसने भोजन को चिपचिपा बनाया। तो ये तो क्लियर हो गया है, जिससे उसको निगलने में आसानी हो गई। अब यहाँ पर नेक्स्ट आता है ग्रसनी। आप बोलोगे मैम आपने तो ग्रास नली बोला था, तो याद रखिएगा ग्रास नली ग्रसिका अलग है, ये ग्रसनी अलग है, क्लियर। तो ये क्या है भाई, ग्रसनी जो होती है ना, याद रखना बच्चा, ये अपनी संरचना से ये सुनिश्चित करेगी क्या कि क्या खाना खाने वाली नली में जा रहा है, सांस वाली में तो नहीं जा रहा है। अक्सर जब आप लेट कर खाना खाते हैं आपको एकदम से खांसी आ जाती है, आप कहते हो अरे सांस वाली नली में खाना चला गया, क्यों? क्योंकि भाई आप लेट कर खाना खाते हैं, इसलिए बोला जाता है हमेशा ठीक से बैठकर खाना खाओ। तो ग्रसनी अपनी संरचना से क्या सुनिश्चित करती है कि भोजन जो है वो श्वास नाल में तथा वायु किसमें भाई, यहाँ पे आपका ग्रास नाल में प्रविष्ट ना हो, यानी कि भाई अगर वायु है, ठीक है, तो वो वायु वाली नली में ही जाए। क्लियर?
किसमें? श्वास नाल में या वायुनाल। अगर खाना है तो वो ग्रास नली में ही जाए। ये देखती है। तो ग्रसनी का काम क्या है? ग्रसनी ये देखती है क्या खाना खाने वाली नली में जा रहा है या नहीं जा रहा है, या फिर जो वायु हमने लिए सांस अंदर ली है क्या वो वायु वाली नली में गई है या नहीं गई। और यहाँ पर इसको तीन भागों में बांटा गया है, नासा ग्रसनी, मुख ग्रसनी और कंठ ग्रसनी। और इन तीनों भागों को आप बहुत डिटेल में पढ़ेंगे कब? जब मैं आपको पढ़ाऊंगी श्वसन इसी चैप्टर में। क्लियर? तो अभी के लिए आपको सिर्फ इतनी चीजें याद रखनी है। ठीक है बच्चा, चलो अब क्या आ गया, ग्रसिका या ग्रास नली। तो ग्रसिका या ग्रास नली क्या करती है भाई? इसका काम क्या है? ये सिर्फ मुख से भोजन को, ठीक है, किससे? मुख से भोजन को कहां पहुंचाती है? हाँ जी, आमाशय में पहुंचाती है, यानी कि मुख को आमाशय से जोड़ने का काम कर रही है, नहीं कर रही है? क्लियर है? चलो, तो ग्रसिका या ग्रास नली क्या कर रही है? मुख से भोजन को आमाशय में पहुंचा रही है। इसका सिर्फ काम इतना है। क्वेश्चन बनता है कि मुख से आमाशय तक भोजन कौन पहुंचा रहा है? बिल्कुल ग्रास नली पहुंचा रही है। ये पॉइंट्स आप लोगों के लिए हैं ताकि आपके नोट्स आसानी से बन जाएं। ओके, ये बहुत इजी तरीके में बता रही हूँ। तो देखो, एक संकरी पेशी नली है, इसकी देखो यहाँ पे भाई लंबी कितनी होती है? 25 सेंटीमीटर लंबी होती है। तो यहां से बिल्कुल एक बार फर्स्ट वाले पे आ जाएंगे हम डायग्राम पर। यहां पर तो आप देख रहे हो यहां से स्टार्ट हो रही है, तो ये जो नली जा रही है यहां से आमाशय तक जो भोजन को पहुंचा रही है, तो इसकी लंबाई कितनी होती है भाई? इसकी होती है 25 सेंटीमीटर। क्लियर? बिल्कुल। तो ये ग्रसनी के निचले भाग से प्रारंभ होकर ग्रीवा वक्ष स्थल से होती है, मध्य पट से निकलकर उदर गुहा में प्रवेश करती है। ठीक, अब देखिए हमारे भाई यहाँ पे बात आती है कि ये वक्ष उदर गुहा क्या होता है। जहां पर फेफड़े होते हैं वो वक्ष गुहा होती है, ठीक है, और जो उदर गुहा है, ठीक है, उदर क्या होता है भाई? जहां पे किडनी होती है आपकी, वो वाला भाग। इसका मुख्य काम क्या है? भोजन को। ये लाइन इंपॉर्टेंट है बस यहाँ पे देखो, एक तो ये पता होना चाहिए लंबाई कितनी है, ये भी पूछी नहीं जाती है, लेकिन मैं आपकी नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। पूछा क्या जाता है इसका मुख्य काम कि भोजन को कहां से? मुख गुहा से आमाशय में पहुंचाना है। क्लियर? अब देख लीजिए, ग्रास नली में कुछ श्लेष्मा ग्रंथियां होती हैं, यानी कि जो क्या निकाले, किसी ना किसी पदार्थ को बाहर निकालेंगी। क्या करते हैं इन ग्रंथियों से? श्रावित श्लेष्म। क्या करता है भाई? जो हमारा खाना यानी कि जो भोजन होता है उसको थोड़ा लसदार बना देती है ताकि वो आसानी से आमाशय में जा पाए। ठीक, अब यहीं पर आगे जो पॉइंट है वो क्या है, तो बहुत ध्यान से देखिए। ग्रास नली में उपस्थित भित्तियां भोजन को एक प्रकार की गति, कौन सी? क्रमाकुंचन गति। ये वर्ड याद रखना है। क्लियर? कौन सी गति? क्रमाकुंचन गति प्रदान करती है, जिसके माध्यम से भोजन आमाशय तक पहुंचेगा।
अब यहाँ पे मैंने एक चीज बोली थी कि भाई ग्रसनी क्या करती है, ये सुनिश्चित करती है कि खाना खाने वाली नली में जाए और वायु वायु वाली नली में, उसमें भी एक संरचना होती है। तो हमारे गले में ना एक घाटी के समान संरचना मिलती है जिसको हम बोलते हैं हिंदी में घाटी ढक्कन और इंग्लिश में बोलते हैं इसको एपिग्लॉटिस। तो ये एपिग्लॉटिस क्या करता है, यही काम करता है स्विच की तरह। ये सब डिटेल में आपका पढ़ोगे श्वसन वाले पार्ट में, जब मैं पढ़ाऊंगी मानव श्वसन तंत्र, क्योंकि ये वहां पर डिटेल में है। यहाँ पे सिर्फ आपको इतना जानने की ये खाने को खाने वाली नली में जाने देता है, वायु को वायु वाली नली में। ये क्या देखता है कि भाई वायु खाने वाली में ना जाए और ना ही खाना वायु वाली में, ठीक है। चलो इसका पार्ट क्लियर हो गया। तो यहाँ पे आपको क्या पॉइंट याद रखने हैं कि ग्रास नली का सिर्फ काम, किसका काम क्या है, मुख से भोजन को आमाशय तक पहुंचाना। ओके चलो, तो ये चीज क्लियर हो गया। अब आ जाता है हमारा आमाशय। इसकी संरचना यानी इसकी शेप ना जे आकार की होती है, ओके। और यहां से पाचन थोड़ा ज्यादा शुरू हो जाता है। वैसे तो मुख से शुरू हो गया, यहां से थोड़ा ज्यादा शुरू हो जाएगा। अब आमाशय जो होता है बच्चा, आमाशय में ना हमारी एक प्रकार की क्या होती है, ग्रंथि होती है, जिसको हम बोलते हैं जठर ग्रंथि। तो जठर ग्रंथि कहाँ स्थित है, आमाशय में। जठर ग्रंथि ये श्रावित करती है जठर रस को। क्लियर, किसको ये श्रावित करती है, जठर रस को श्रावित करती है। और इस रस में ना तीन चीजें होती हैं, कौन कौन सी, देखो नंबर वन, हाँ जी बेटा, नंबर वन होता है पेप्सिन, सेकंड नंबर पर आ जाता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, क्लियर, क्या आ जाता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और लास्ट में आ जाता है श्लेष्मा, या जिसको हम म्यूकस भी कहते हैं। क्लियर है? चलो अब यहीं पर हम लोग बढ़ते हैं इसमें आगे और बता दूं एक बार इनको डिटेल में अच्छे से क्या काम है। चलिए, तो आहार नली का ग्रास नली से, यानी कि आहार नल का ग्रास नली से आगे का भाग आमाशय है। खाना मुंह में खाया, चबाया, टेस्ट का पता लगा, ग्रास नली से होते कहाँ गया, आमाशय में, यानी कि हम आ चुके हैं तीसरे वाले पार्ट पर। ये एक पेशी है, जे आकार की संरचना है, थोड़ा लचीला अंग है और एक से तीन लीटर तक ही आहार यानी कि आप भोजन जो अपने अंदर रख सकता है। ये देखिए, यही चीज मैंने बताई है। अमाशय में क्या होती है बच्चा, जठर ग्रंथि। और याद रखिएगा ये फ्लो चार्ट्स आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे किसमें, आपके एग्जाम में। इनसे चीजों को आपको याद रहता है। तो मैं फ्लो चार्ट्स काफी बनवाती हूँ जिनसे बच्चों को चीजों को याद करने में आसानी हो जाती है, ठीक है। तो जठर ग्रंथि कहाँ, आमाशय में कौन सी ग्रंथि, जठर ग्रंथि। जठर ग्रंथि से किसका श्रावण, जठर रस का श्रावण। और जठर रस में क्या होती हैं, ये तीन चीजें हो जाती हैं। नंबर वन पेप्सिन, ठीक है, सेकंड आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और तीसरा हो जाता है श्लेष्मा। ध्यान से देखिए, पेप्सिन क्या बच्चा, ये भी एक एंजाइम है, ठीक है, पेप्सिन क्या है? ये भी एक एंजाइम होता है और ये किसको पचाने में मदद करता है? ये मदद करता है बेटा प्रोटीन को पचाने में। किसको पचाने में? प्रोटीन को पचाने में मदद करता है। लेकिन इसकी एक शर्त होती है क्या, कि ये जो एंजाइम होता है ये सिर्फ अम्लीय वातावरण में कार्य करता है। क्लियर? किसमें? अम्लीय वातावरण में कार्य करता है। यानी कि जब वातावरण कैसा होगा भाई, वहां का अम्लीय होगा, तभी ये एंजाइम कार्य कर पाएगा, वरना नहीं कर पाता। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जिसको हम HCl भी लिखते हैं, तो बच्चा हाइड्रोक्लोरिक जो अम्ल होता है हमारा, ठीक है, ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या करता है? भोजन को अम्लीय प्रकृति देता है। क्लियर? क्या देता है? भोजन को अम्लीय प्रकृति देता है, जिसको, जिससे हम क्या करते हैं, भोजन को आसानी से पचा सकते हैं। श्लेष्मा क्या कर रही है? आप सोचो बच्चा, हमारा स्टमक है, पेट है, ठीक है, नॉर्मल अगर हम तेजाब की बात करते हैं, एसिड की, कितना खतरनाक होता है, हाथ भी लगा, आप सोचो हमारी बॉडी के अंदर क्या नुकसान नहीं पहुंचाएगा? बिल्कुल पहुंचा सकता है। तो यहाँ पे अगर ये एसिड है तो बच्चों जो श्लेष्मा होती है तो वो क्या करती है, इस यानी कि इस आंतरिक अस्तर की रक्षा कर रही है, इस वाले पार्ट की। तो श्लेष्मा क्या करती है भाई? श्लेष्मा जो होती है वो क्या करती है, लिख लीजिए, आमाशय के आंतरिक, ठीक है, अस्तर की, आमाशय के आंतरिक अस्तर की रक्षा। किससे? इस एसिड से। तो यहाँ पे समझ आया। तो आमाशय में क्या होती है? जठर ग्रंथि। जठर ग्रंथि से जठर रस का स्रावण होता है और उस रस में तीन चीजें होती हैं। नंबर वन पेप्सिन, जो कि एक एंजाइम है, और यह एंजाइम किसका? प्रोटीन का पाचन करता है, लेकिन ये तभी काम करेगा जब इसको अम्लीय वातावरण मिलता है। तो अगर क्वेश्चन होता है कि अम्लीय वातावरण में कौन कार्य करता है, तो आपको पता होना चाहिए पेप्सिन एंजाइम। नेक्स्ट हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या करता है? भोजन को अम्लीय प्रकृति देता है। और साथ ही साथ बच्चा श्लेष्मा क्या करती है? श्लेष्मा को हम लोग, मैंने बताया, श्लेष्मा को म्यूकस भी कहते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा श्लेष्मा को म्यूकस भी कह देते हैं। और ये आमाशय के आंतरिक अस्तर की रक्षा करती है, किससे? इस हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से। सिंपल पॉइंट, ठीक है। क्या ये पॉइंट क्लियर है? बिल्कुल यहाँ पर अच्छे से बहुत। चलो तो भाई यहाँ पे ये चीज तो हो गई क्लियर कि भाई हमारा जो खाना है यहाँ पे आमाशय में आपको पता लग रहा है कैसे कैसे पच रहा है। अब हमारा पार्ट आता है छोटी आंत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन। याद रखिएगा सबसे ज्यादा भोजन का पाचन यही होता है।
हाँ जी, सबसे ज्यादा भोजन का पाचन, ठीक है, आहार नाल के छोटी आंत वाले भाग में होता है। तो अगर आपका क्वेश्चन हो कि भाई भोजन का, यानी सबसे ज्यादा भोजन का पाचन आहार नाल के कौन से भाग में हो रहा था, तो पता होना चाहिए छोटी आंत में। और छोटी आंत के ना तीन भाग होते हैं। चलिए थोड़ा पढ़ लेते हैं अब इसके बारे में, ठीक है बेटा। ये पॉइंट्स आप लोगों की हेल्प के लिए है, मैं समझाऊँगी साथ साथ आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट, नोट सब कुछ बताऊँगी कैसे करना है। बस जितना बता रही हूँ उतना बहुत अच्छे से करना है, ठीक है। देख लीजिए अब यहाँ पर, तो छोटी आंत पाचन तंत्र का एक अत्यंत महत्वपूर्ण अंग है जो आमाशय के जठर निर्गमी भाग, यानी कि आमाशय के ना भाग होते हैं, वो भी आपकी क्लास में, यानी कि भाई आपके कोर्स में नहीं है। जब आप इलेवेंथ में जाओगे तब उनको पढ़ोगे बहुत डिटेल में, ठीक है। तो हमारा जो भाई स्टमक था, ये था भाई, तो कहाँ से, यहाँ से खाना प्रवेश कर रहा था, यानी कि भाई देखो देखो सबसे पहले ग्रास नली से आया, ठीक है, देखो ग्रास नली से आया कहाँ पे, आमाशय में। आमाशय से भाई नीचे की तरफ भाग जा रहा था, देख लीजिए ध्यान से इस डायग्राम को, देखो यहाँ से ग्रास नली से आया कहाँ पे, आमाशय में, आमाशय से यहाँ प्रवेश कर रहा है। तो ये जो यहाँ प्रवेश कर रहा है, यानी कि छोटी आंत के इस वाले भाग में जहाँ से प्रवेश किया, ये वाला पार्ट क्या होता है आपका, यानी कि जठर निर्गमी भाग बोलते हैं इसको। तो इससे शुरू होकर बड़ी आंत में क्या होता है, पूर्ण होती है। मानव में इसकी औसत लंबाई सात मीटर, यानी कि छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है, सात मीटर, तथा आहार नाल के इस अंग द्वारा ही भोजन का सर्वाधिक पाचन, जो पॉइंट मैं आपको बता चुकी हूं, अवशोषण होता है। और छोटी आंत को कितने, तीन भागों में बांटा गया है। देख लीजिए, नंबर वन ड्यूडिनम, जिसको ग्रहणी भी कहते हैं, सेकंड पार्ट जिजुनम, और तीसरा आता है बच्चा इलियम। क्लियर? अब देखिए यहाँ पे ड्यूडिनम, जिजुनम और इलियम किसके, छोटी आंत के तीन भाग है। सबसे पहले खाना जो जाता है ड्यूडिनम में, ड्यूडिनम में जब पचता है उसके बाद आपका जिजुनम, जिजुनम से सीधा इलियम में जाता है। लेकिन ड्यूडिनम में भी बेटा यहाँ पे भाग आ जाते हैं, कौन कौन से, आपका जो यकृत वाला पार्ट है, ठीक है, यकृत ग्रंथि यानी कि लिवर और अग्नाशय वाला पार्ट आप यहीं पे पढ़ते हैं, ठीक है। चलो तो फिर आ जाओ यहाँ पे सबसे पहले यकृत वाले पे। यकृत क्या है बच्चा, एक प्रकार की ग्रंथि है, और याद रखिएगा मानव पाचन की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत ग्रंथि है। मानव पाचन की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है, यानी कि यकृत ग्रंथि है। ओके, अब ये यकृत ग्रंथि क्या करती है बेटा? देखो ये भी किसी ना किसी पदार्थ को बाहर निकालेगी। मैंने क्या बोल रखा है, ग्रंथियों का काम क्या है? किसी ना किसी पदार्थ का श्रावण करना। यकृत ग्रंथि क्या कर रही है, किस पदार्थ किस पदार्थ का श्रावण करेगी? यकृत ग्रंथि श्रावित यानी श्रावण करती है किसका? पित्तरस को। बेटा ये पित्तरस को बाहर निकाल रही है। क्लियर? इस पित्तरस में क्या होते हैं? इस पित्तरस में होते हैं पित्त लवण। क्या होते हैं? पित्त लवण। अब इन पित्त का लवण का कार्य क्या होता है? तो वापस सुनो ध्यान से। यकृत ग्रंथि क्या है? मानव पाचन की यानी मानव पाचन तंत्र की सबसे बड़ी ग्रंथि है और साथ ही साथ यकृत ग्रंथि पित्त रस को बाहर निकालते हैं। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं यकृत ग्रंथि किस का श्रावण करे तो आपको पता होना चाहिए पित्तरस का। और साथ ही साथ पित्तरस में क्या होते हैं? पित्त लवण। और इनका काम क्या होता है? तो देखो ध्यान से, इनका काम होता है वसा की बड़ी गोलिकाओं को, किसको बच्चा? वसा की बड़ी गोलिकाओं को किसमें? हाँ जी, वसा की बड़ी गोलिकाओं को छोटी गोलिकाओं में तोड़ना। किसमें? छोटी गोलिकाओं में तोड़ना। क्लियर? तो देखो ये वसा की क्या थी भाई? बड़ी बड़ी गोलिकाएं थी और ये किसमें टूट गई? वसा की छोटी छोटी गोलिकाओं में। और याद रखिएगा वसा की जब बड़ी गोलिकाएं छोटी छोटी गोलिकाओं में टूट जाती हैं तो इस वसा को हम क्या कहते हैं? इन छोटी छोटी वसा को, इसको हम कहते हैं इमल्सीकृत वसा। क्या कह देते हैं इसको? इसको हम लोग कहते हैं इमल्सीकृत वसा। याद रहेगा पॉइंट? चलो रिवाइज करो। देखो मानव पाचन तंत्र की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत ग्रंथि, ठीक है। ये किसको? ये पित्तरस का श्रावण करती है। पित्तरस में होते हैं पित्त लवण, जो क्या करते हैं? वसा की बड़ी बड़ी गोलिकाओं को छोटी छोटी गोलिकाओं में तोड़ते हैं। और ये छोटी छोटी वसा को हम क्या बोलते हैं? जब छोटी छोटी, जब बड़ी जो गोलिकाएं हैं वो छोटी छोटी उसमें गोलिकाओं में टूट जाती है तो हम उसको बोल देते हैं इमल्सीकृत वसा। क्लियर? ये पार्ट था किसका? यकृत का। अब यहाँ पे सोचो बेटा पित्तरस है वो कहीं ना कहीं तो इकट्ठा होता होगा, तो पित्तरस कहाँ पे इकट्ठा होता है? लिख लीजिए इस पॉइंट को। पित्तरस पित्ताशय में इकट्ठा होता है। कहाँ पे? पित्तरस पित्ताशय में इकट्ठा होता है।
ओके, क्लियर है बिल्कुल पॉइंट। तो ये पित्तरस कहाँ इकट्ठा हो, देखो स्रावित कौन कर रहा है? यकृत ग्रंथि, लेकिन ये पित्तरस इकट्ठा कहाँ हो रहा है? पित्ताशय में हो रहा है। ओके, चलो तो भाई जैसे कि मैंने बोला ड्यूडिनम में आपके दो पार्ट आएंगे, यकृत और अग्नाशय। यकृत तो आप पढ़ चुके हो, बारी किसकी है? अग्नाशय की। तो आ जाइए फिर अग्नाशय ग्रंथि। और अग्नाशय ग्रंथि कैसी ग्रंथि है बच्चा? ये एक मिश्रित ग्रंथि है। ठीक, मिश्रित ग्रंथि कौन सी होती है? जो एंजाइम को भी निकालेगी, ठीक, और साथ ही साथ हार्मोन को भी स्रावित करती है। एंजाइम को यानी कि भाई देखो ध्यान से, ग्रंथियां तीन तरीके से मैंने बताई, कौन सी? अंतःस्रावी, बहिःस्रावी और मिश्रित। तो अग्नाशय हमारी मिश्रित ग्रंथि है, यानी कि हार्मोन को भी निकाल रही है और एंजाइम को भी। तो अग्नाशय ग्रंथि का जो कौन सा बहिःस्रावी ग्रंथि वाला भाग है, कौन सा? बिल्कुल बहिःस्रावी जो ग्रंथि वाला भाग है, लिख लीजिए बहिःस्रावी ग्रंथि भाग। तो उस भाग से बहिःस्रावी ग्रंथि वाला भाग क्या निकालता है? एंजाइम को। तो बिल्कुल एंजाइम निकल गया। हार्मोन कहां से निकलते हैं भाई? देखो हार्मोन निकलते हैं अंतःस्रावी, हाँ जी, हार्मोन कहां से निकलते हैं? अंतःस्रावी ग्रंथि वाले भाग से, ठीक, ग्रंथि वाले भाग से। अब हमें ये जानना है कौन सा हार्मोन निकल रहा है, कौन से एंजाइम निकल रहे हैं, तो हम इनको जानेंगे। ठीक, सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ हार्मोन के बारे में। देखो अंत यानी कि अग्नाशय ग्रंथि का अंतःस्रावी ग्रंथि भाग जो है ये किसको निकाल रहा है बच्चा? ये निकाल रहा है हार्मोन को। क्लियर? ठीक, लेकिन कौन सा हार्मोन? तो वो है हमारा इंसुलिन हार्मोन। ठीक है, कौन सा हार्मोन? Insulin hormone. और याद रखिएगा हार्मोन का हमारी बॉडी में एक निश्चित मात्रा में निकलना बहुत जरूरी है। अगर ये जरूरत से ज्यादा निकल रहे हैं तो नुकसान देंगे, जरूरत से कम है क्लियर तो भी नुकसान देते हैं। तो इस हार्मोन की कमी के कारण, हाँ जी, अगर इंसुलिन हार्मोन जो है ये कम स्रावित हो रहा है, यानी कि इसकी कमी के कारण कौन सा रोग होता है? बिल्कुल, अगर ये हार्मोन कम स्रावित होगा तो मधुमेह, जिसको हम बिल्कुल आम भाषा में बोल देते हैं शुगर, ठीक है, और डायबिटीज, तो ये तीनों इसी के नाम है। तो इंसुलिन हार्मोन क्या करता है बेटा? ये जो हार्मोन है ये हमारे रक्त में, किसमें? रक्त में क्या करता है? शर्करा यानी कि ग्लूकोज। ग्लूकोज क्या होती है बेटा? शर्करा ही तो है। तो रक्त में शर्करा की जो मात्रा यानी कि ग्लूकोज की मात्रा, लिख दूं इसको यहाँ पे, ठीक, की मात्रा पर क्या करता है भाई? बिल्कुल नियंत्रण करता है। कौन? ये इंसुलिन हार्मोन। तो क्वेश्चन पूछा जाए, इंसुलिन हार्मोन कहाँ से स्रावित होता है? आप क्या बोलोगे मुझसे कि मैम अग्नाशय की, अग्नाशय ग्रंथि जो उसके अंतःस्रावी ग्रंथि वाले भाग से। मैंने पूछा इंसुलिन आपका जो हार्मोन उसकी कमी के कारण कौन सा रोग होता है? आप बोलोगे मैम मधुमेह रोग, जिसको हम शुगर डायबिटीज भी कह देते हैं। क्लियर? अब यहाँ पे हमने तो सिर्फ हार्मोन वाला पार्ट पढ़ा है, अभी तो हमारा एंजाइम वाला पार्ट है। तो यहाँ पर बेटा जो बहिःस्रावी ग्रंथि होती है, ठीक है, उसमें क्या निकलते हैं आपके बहिःस्रावी ग्रंथि से एंजाइम, और कौन से एंजाइम? ये तीन enzyme. Number one amylase. Amylase क्या करता है बच्चा? ये करता है कार्बोहाइड्रेट का पाचन। आपको ये सब चीजें पता होनी चाहिए कि कौन कौन सा एंजाइम किसका पाचन कर रहा है। क्लियर? नेक्स्ट आ जाता है ट्रिप्सिन। तो बच्चा ये भी प्रोटीन का पाचन करता है, लेकिन इसकी कोई शर्त नहीं होती है कि भाई मुझे अम्लीय वातावरण चाहिए, नहीं, वो सिर्फ पेप्सिन की जिद होती है। ठीक है, तो ट्रिप्सिन आपका प्रोटीन का पाचन करता है और उसके लिए जरूरी नहीं अम्लीय वातावरण हो। एंड लाइपेज, इसको स्टीएप्सिन भी कह देते हैं। क्लियर? तो याद रखिएगा लाइपेज एंजाइम जो होता है इसको स्टीएप्सिन के नाम से भी जाना जाता है, और ये किसका पाचन करता है? इमल्सीकृत वसा का। ठीक है, किसका? इमल्सीकृत वसा का पाचन करता है। क्लियर है? बिल्कुल अच्छे से। तो देख लीजिए एक बार। तो यहाँ पे जो वसा की बड़ी गोलिका आई थी जो छोटी छोटी गोलिकाओं में टूटी, इस वसा का पाचन कौन करेगा भाई? हमारा लाइपेज एंजाइम, जिसको स्टीएप्सिन के नाम से भी जानते हैं। इतनी चीजें क्लियर। तो होता क्या है बच्चा, जब छोटी आंत में आपका तीन भाग थे, ड्यूडेनम में ये दो भाग थे, जब यहाँ पे इतनी क्रिया हो जाती है उसके बाद वो कहाँ जाएगा भोजन? आगे जिजुनम में। जिजुनम कहाँ भेजता है? आगे उसको इलियम में भेज देता है, और इलियम से सीधा कहाँ जाता है? बड़ी आंत में। क्लियर इतने पार्ट अच्छे से? बहुत सही। चलिए अब एक बार पॉइंट्स को देख लीजिए। क्षुद्रांत्र क्या है? छोटी आंत। तो क्षुद्रांत्र के आंतरिक स्तर पर अनेक उंगली जैसे प्रवर्ध, प्रवर्ध क्या होते हैं बेटा? बालों जैसी रचना, ठीक है, तो जिन्हें हम क्या बोलते हैं? दीर्घ रोम कहते हैं। यानी कि क्या कर रहे हैं? यानी कि भाई ये अवशोषण का सतही क्षेत्रफल बढ़ा देते हैं। दीर्घ रोम में रुधिर वाहिकाओं की बहुतायत होती है जो भोजन को अवशोषित करके शरीर के प्रत्येक कोशिका को, जो कोशिका होती है, सेल होती है, वहां तक पहुंचाते हैं। इसका उपयोग ऊर्जा प्राप्त करने, नए ऊतकों के निर्माण और पुराने ऊतकों की मरम्मत में होता है। दीर्घ रोम जो होते हैं, देखो क्षुद्रांत में तो है, लेकिन ये बड़ी आंत में भी बहुत ज्यादा मात्रा में होते हैं। ये क्या करते हैं? ये करते हैं जल का अवशोषण। क्या करते हैं बच्चा? जल का अवशोषण, ठीक है।
यानी कि याद रखना, छोटी आंत में आधे से यानी कि अधिकांश भोजन का पाचन हो जाता है। छोटी यहाँ पे यानी कि भाई जो छोटी आंत है वहां पे अधिकांश भोजन का पाचन होने के बाद में होता क्या है बच्चा कि जब छोटी आंत में अधिकांश भोजन का पाचन हो जाता है, उसके बाद क्या होता है कि जो वहां पे भाई जब आपका जो बड़ी आंत है वहां पे भी दीर्घ रोम है और छोटी आंत में भी कुछ दीर्घ रोम होता है। ये क्या करते हैं, जल का अवशोषण करते हैं। तो देख लीजिए यह उल्टे यू आकार की करीब 1.3 मीटर लंबे, देखो बड़ी आंत 1.3, छोटी आंत 7 मीटर लंबी। क्लियर? जो बिना पचा भोजन होता है ना, जो बेकार हो जाता है, जो पचता नहीं है, तो बिना पचा भोजन बृहदांत्र में भेज दिया जाता है, जहां अधिक संख्या में यानी कि क्षुद्रांत्र में तो होते हैं दीर्घ रोम, लेकिन बहुत ज्यादा मात्रा में दीर्घ रोम जो होते हैं वो कहाँ होते हैं, बड़ी आंत में होते हैं। तो पदार्थ में से क्या करते हैं, जल का अवशोषण कर लेते हैं। अन्य पदार्थ गुदा द्वार किससे भाई, यानी कि गुदा द्वार द्वारा क्या होता है भाई, आपका शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। इस वजर्य, वजर्य क्या है, बेकार पदार्थ, क्लियर, का बहिक्षेपण गुदा अवरोधनी द्वारा नियंत्रित किया जाता है। सिंपल। और लास्ट पार्ट क्या आपका गुदा द्वार, तो ये क्या कर रहा है भाई, जितनी बेकार पदार्थ है यानी कि बेकार पदार्थ को शरीर से बाहर निकालता है। क्लियर बच्चा ये चीज बहुत अच्छे से। चलिए तो देखो सबसे पहले मुख का काम समझ आ गया, ग्रास नली, आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत में क्या हो रहा है, जल का अवशोषण हो रहा है सिर्फ, और गुदा द्वार से बेकार पदार्थों को बाहर निकाल रहा है। लेकिन सबसे ज्यादा काम किसने किया भाई यहाँ पे, देखो मुंह में भी अच्छा खासा हो रहा है और आमाशय में भी और छोटी आंत में भी। थोड़ा थोड़ा काम किसका है, ग्रसिका का छोटा सा काम है, है ना, और आपका किसका भाई, बड़ी आंत का छोटा सा काम है, गुदा द्वार का भी बहुत छोटा सा काम है, है ना। तो बस यही आपको पढ़ने हैं। आ जाइए ओएमआर यानी कि वन मिनट रिवीजन। तो बच्चा लोग हम लोगों ने आज क्या पढ़ा है, आज हम लोगों ने पढ़ा है मानव पाचन तंत्र। और जो टॉपिक आप डेली पढ़ेंगे उसको खुद से रिवाइज भी करना है, उसे खुद से पढ़ना भी है, और जैसे कि इसमें डायग्राम भी था तो आपको डायग्राम भी पढ़ना है। क्लियर? एक बार स्टार्टिंग में आएंगे तेजी के साथ, यहाँ पे एक बार पूरा डायग्राम दिखा देती हूँ। तो मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया है, जीभ, आपका मुख कैसे यहाँ से ग्रसिका से खाना जा रहा है, क्या हो रहा है आमाशय में, फिर छोटी आंत में, बड़ी आंत और गुदा द्वार का क्या काम है, यकृत क्लियर है, अग्नाशय क्लियर है, पित्ताशय, सब चीज। डायाफ्राम तो बेटा आपको मैं श्वसन में पढ़ाऊंगी, वहां पे आएगा। क्लियर है? चलिए तो सारी चीजें हो चुकी हैं। तो आज हमने क्या पढ़ा है भाई, आज हम लोगों ने पढ़ा है भाई आपका कौन सा, मानव पाचन तंत्र को। अब बारी है क्विज की, एंड फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, थोड़ा सा मिलेगा, जल्दी से आंसर। लार में कौन सा एंजाइम होता है, जल्दी से बताइए। थोड़ा सा मैं चार ऑप्शन आपके सामने हैं, हाँ जी, क्या होगा बच्चा? ए ऑप्शन टॉयलिन, बी है पेप्सिन, सी है श्लेष्मा एंड डी है ये सभी। सोचो सोचो, मैंने बताया था मुख्य रूप से कौन सा एंजाइम होता है। चलिए भाई, यहाँ पे तो आपका टाइम अप हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यकृत किस रस को श्रावित करता है? हाँ जी बताइए, यकृत किस रस को श्रावित कर रहा है? क्या वो लार है, क्या वो जठर रस है, क्या वो पित्तरस है, या फिर वो है अग्नाशय रस? जल्दी से जल्दी से तेजी से आंसर दो। चलिए तो भाई टाइम हो जाता है यहाँ पे खत्म। देखो सबसे पहले पूछ रहे हैं लार में कौन सा एंजाइम होता है, हमें बहुत अच्छे से पता है टॉयलिन। क्या पेप्सिन होता है? नहीं भाई, ये तो हमने अमाशय में देखा था, है ना, वहां पे पढ़ा था। श्लेष्मा भी कहाँ पे भाई, अमाशय का पार्ट है, ये सभी हो ही नहीं सकता। तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चा? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए टॉयलिन। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन था कि यकृत किस रस को निकालता है, तो मैंने बताया था क्या लार को? नहीं, ये तो लार ग्रंथि से श्रावित होती है। क्या जठर रस? ये तो जठर ग्रंथि से श्रावित होता है, यानी जठर ग्रंथि किसका? जठर रस का श्रावण करती है। पित्तरस बिल्कुल ठीक है, अग्नाशय रस गलत, या अग्नाशय ग्रंथि करती है। तो आंसर क्या हो जाता है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पित्तरस। क्लियर है? चलो तो ये हो गए आपके दोनों क्विज के क्वेश्चन। और अब देख लो नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ोगे। तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपको जो पढ़ाना शुरू करूंगी वो।